क्या दिपिका पाड़कोन हुई आलिया भथ से इंसेक्यूर? दिपिका पाड़कोन ने आलिया भथ के मेट काला डेब्यू से ठीक पहले शेर की ओस्कर्स 2023 से अपनी BTS पिक्चर्ज क्या दिपिका पाड़कोन और आल्याभट की दोस्ती के बीच इनसक्योरिटी ने ले ली है जगा? दिपिका पाड़कोन और आल्याभट वैसे तो एक दूसरे के साथ अच्छा bond share कर दी है लेकिन दिपिका पाडुकोन के एक recent act ने कुछ लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि वो आलियाभद से insecure है और ऐसा क्यूं हो रहा है तो इसकी बज़े हैं दिपिका पाडुकोन की शेर की गई ये BTS pictures जो इस साल हुए Oscars 2023 की है इन pictures में दिपिका पाडुकोन को stage के towards walk करते देखा जा सकता है तो किसी में वो अपनी speech prepare करती दिख रही है इन्हें अपने social media पर शेर करते हुए दिपिका पाडुकोन ने caption दिया and the rest is history दिपिका पाडुकोन के इस post को सभी का खुब attention भी मिला क्योंकि जहां Oscar Ward Night की ये backstage photos देख दिपिका पाडुकोन के fans खुश है वही इन pictures को देखने के बाद बाकी कुछ users का मानना है कि दिपिका पाडुकोन है आलिया भट से insecure Netizens ने दिपिका पाडुकोन के इस post पर सवाल उठाए है ये कहते हुए कि आलिया भट के Met Gala 2023 में डेब्यू से ठीक पहले ही आखिर दिपिका पाडुकोन ने अपनी इन pictures को क्यों किया है पोस्ट? एक सोशल मीडिया यूजर ने दिपिका पाडुकोन के इस post पर comment किया तो एक दूसरे यूजर ने लिखा पोस्टिंग दिपिका पाडुकोन के इस post पर comment किया ऐसे में क्या आपका भी यही मानना है? वैसे आपको बता दें दिपिका पाडुकोन ने इस साल Oscars 2023 को प्रेजन्ट किया था जिसने सभी का दिन जीत लिया था वहीं अब Metcala 2023 में आलिया भट ने डेब्यू कर एक बड़ा achievement हासल किया है आलिया भट का Metcala 2023 रेड कापिट लुक भी खूब लाइम लाइट में है हर कोई उनके इस लुक को पसंद कर रहा है आलिया भट की सिस्टर शाहीन भट ने भी इस इवेंट से आलिया भट की कुछ पिक्चर्स शेर की हैं जिन्हें फैंस लाइक भी कर रहे हैं और जंप कर शेर भी कर रहे हैं इन पिक्चर्स में वाइट कलो ड्रेस में आलिया भट बेहत खुबसूरत दिख रही है ऐसे में दिपिका पाड़कोन की पिक्चर्स को लेकर जच्चमेंटल हुए यूजर्स का अंदाजा कितना सही है कितना घलत ये भी आलिया भट के में दिपिका पाड़कोन की रियाक्शन के साथ जल्दी सामने आ जाएगा Get a Chance to Feature on Zoom TV Hoja Zoomify